नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं केबल टीवी एंड DTH से जुड़ी। जैसे कि आपने हमारा थंबनेल देख ही लिया होगा कि अब TV देखना होगा सस्ता। जी हां, ये एक खुशखबरी निकल के आ रही है TRAI की ओर से। बताएंगे क्या है ये जानकारी विस्तार से, लेकिन अगर आप चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल में प्रेस कीजिए ताकि हमारी ऐसी ही वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। और फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं WAH FREE DISH YouTube channel, मैं हूं आपके साथ इरफान। और फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करूंगा कि आपने हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल यानी WAH FREE DISH 2 channels को भी सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो फ्रेंड्स, बढ़ते हैं आज की वीडियो के टॉपिक की ओर। जैसे कि आप सब जानते ही हैं, देश में महंगाई दिन पर दिन बढ़ती जा रही है और इस बीच में एक ऐसी खबर निकल के आ रही है जो कि आपका टीवी यानी केबल टीवी देखना सस्ता हो सकता है, जो कि ये बहुत बड़ी बात होगी सभी केबल टीवी सब्सक्राइबरों के लिए और साथ ही साथ सभी पेड DTH users के लिए। दरअसल बात यह है कि एक आर्टिकल के मुताबिक हम आपको बता दें, जो कि इस आर्टिकल में लिखा है, दरअसल TRAI ने FY27 DTH licence निःशुल्क खत्म करने के लिए सरकार से सिफारिश की है और सिफारिश में DTH operator वित्तीय वर्ष 2026-2027 से लाइसेंस निःशुल्क प्राप्त कर देना चाहिए, जिससे वह लॉन्ग टर्म में अच्छा परफॉर्मेंस कर पाएंगे। इसके अलावा TRAI ने सरकार को लिखा लेटर में ये भी कहा कि आने वाले 3 वर्षों में direct to home DTH operators के लिए लाइसेंस शुल्क शून्य तक लाना चाहिए, इससे धीरे धीरे खत्म करने की ओर काम किया जाना चाहिए। और दूरसंचार नियामक TRAI ने तर्ज देते हुए कहा कि DTH platform अन्य रेगुलेटेड और अनरेगुलेटेड वित्तीय प्लेटफॉर्म जैसे कि multi system operators, MSO, hidden in sky, HITS operators, IPTV प्रदाता, DD free dish और OTT सेवाओं को सामान माना जाना चाहिए। किसी भी लाइसेंस का शुल्क भुगतान ना करे। पिछले कुछ वर्षों में DTH क्षेत्र में DD free dish Prasar Bharati मुफ्त चलाई जाने वाली DTH platform और OTT platform के कारण पिछड़ता जा रहा है। और वहीं बात करें मार्च 2023 तक 4 पेड DTH के subscriber 65.5 million direct to home DTH के सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं। जी हां, 65.5 मिलियन सब्सक्राइबर यानी 4 बड़ी पेड DTH के 65.5 मिलियन सब्सक्राइबर कम हो रहे हैं सिर्फ और सिर्फ DD free dish और OTT platform के वजह से। फ्रेंड्स, हम आपको बता दें, जैसे कि आप Tata Sky, Dish TV, Sun Direct, DD free Dish या अदर केबल ऑपरेटर्स आप देख रहे हैं, उन सबको एक लाइसेंस लेना पड़ता है जिसकी सालाना फीस होती है 1 करोड़ रुपया। जी हाँ, एक साल में 1 करोड़ रुपया सिर्फ और सिर्फ लाइसेंस की फीस देनी होती है जो कि इंडियन गवर्नमेंट को जाती है। और वहीं बात करें TRAI की ओर से जो चिट्ठी लिखी गई है उसमें गवर्नमेंट से यही अपील की गई है कि सभी DTH operators and cable operators की जो सालाना लाइसेंस फीस जाती है उसको माफ कर दी जाए। और अगर ऐसा गवर्नमेंट कर देती है तो ये कहीं ना कहीं सब्सक्राइबरों के लिए राहत की बात होगी, क्योंकि ये सभी DTH operators and cable operators अपने मंथली रिचार्ज में कटौती करेगी और जिसकी वजह से सभी सब्सक्राइबरों को अपने बजट में रिचार्ज करने का मौका मिलेगा। तो फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो में दी गई जानकारी से आप संतुष्ट हैं तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आज की वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। नमस्कार।